Kangana Ranaut की इमरजेंसी को सेंसर बोर्ड ने नहीं किया पास। दरअसल एक्ट्रेस कंगना रनौत ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक वीडियो पोस्ट किया है, जिसमें कंगना ने कहा है कि कई तरह की अफवाहें उड़ रही हैं कि हमारी फिल्म इमरजेंसी को सेंसर सर्टिफिकेट मिल गया है, लेकिन यह सच नहीं है। हमारी फिल्म क्लियर हो गई थी, लेकिन उसकी सर्टिफिकेशन रोक ली गई है, क्योंकि बहुत सारी धमकियां आ रही हैं हमें जान से मार देने की, और सेंसर वालों को भी बहुत सारी धमकियां आ रही हैं। कंगना ने आगे कहा कि फिल्म में मिसेज गांधी की हत्या ना दिखाएं, भिंडरावाला और पंजाब में हुए दंगों को ना दिखाएं, तो हमें नहीं पता कि क्या दिखाएं, कि क्या हुआ है। अचानक से यह फिल्म ब्लैकआउट हो जाती है। जिस तरह की चीज़ों की स्थिति इस देश में है, यह अविश्वसनीय समय है मेरे लिए भी। बता दें कि शिरोमणि अकाली दल ने सीबीएफसी को एक लीगल नोटिस भेजकर कंगना रनौत की फिल्म इमरजेंसी पर बैन लगाने की मांग की थी। उसके साथ ही सैड ने भी यह दावा किया है कि वह फिल्म देश में धार्मिक तनाव में भड़का सकती है। शिरोमणि अकाली दल के अलावा बीजेपी के राष्ट्रीय सचिव मनजिंदर सिंह भी एक्ट्रेस कंगना रनौत की फिल्म इमरजेंसी का विरोध करते दिखे। मनजिंदर सिंह ने सीबीएफसी से अपील की है कि वह फिल्म में ऐसे सीन्स को हटा दें जिनसे सिख समुदाय को नेगेटिव दिखाया गया है। तो दोस्तों, कमेंट करके बताएं कंगना रनौत की फिल्म 6 सितंबर को रिलीज़ होनी चाहिए या नहीं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।